राम राम। एक ज्योतिषी एस्ट्रोलॉजर अपने ग्रहों के प्रति जितना सजग व सावधान रहते हैं, उतना शायद कोई सामान्य व्यक्ति नहीं रहता। रोज लोगों के ग्रह बिगड़ते और सुधरते देखते हैं, तो एक मन में डर भी रहता है कि ग्रह कैसे व्यक्ति के जीवन में खराब असर करते हैं। यह ग्रह हमारे जीवन में खराब असर ना करें, अगर करें तो बहुत कम करें। इसके लिए कुछ ना कुछ प्रयास ज्योतिषी हमेशा अपने लिए उपायों के द्वारा करते रहते हैं। तो ऐसा ही एक उपाय मेरी निजी ज़िंदगी के साथ जुड़ा है जो मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ। इस उपाय को करते हुए निरंतर मुझे, मतलब हो सकता है दो चार दिन बीच में छूटते भी हों महीने में, जब मुझे कहीं आना जाना पड़े, लेकिन फिर भी किसी को बोल जाता हूँ। बहुत कम मैंने इसमें मतलब अंतर किया है कि मैं ये उपाय ना कर पाऊँ। जब मुझे ज्योतिष के बारे में ज्ञान नहीं था तब से मैं ये उपाय कर रहा हूँ। अपनी छत पे पहले मैं बहुत बड़ा ढेर लगा देता था बाजरे का, चावल का। एक छोटा सा मैंने स्थान बना लिया था, वहाँ पर पानी बाजरा डालता था और बहुत से पक्षी आते थे, जिसमें तोते भी होते थे, पैरट, कबूतर, चिड़िया और भी नाना प्रकार के पक्षी। कौए बाजरा नहीं खाते हैं, वो नहीं आते थे। सतनाजा कम खाते हैं, वो नहीं आते थे। तो पक्षी आते थे, चले जाते थे, लेकिन वो छत पर ना गंदगी फैला जाते थे। फिर धीरे धीरे ज्योतिष का ज्ञान हुआ, पता लगा कि हमें अपनी छत पे कभी भी ये काम नहीं करना चाहिए, पक्षियों को खाना नहीं खिलाना चाहिए। जो लोग फ्लैट में रहते हैं, जिनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, अगर वो अपनी छत पे खिलाते हैं तो साथ ही में उनको सफाई करनी चाहिए। लेकिन पहली बात यही है कि उनको खुले मैदान में ही कहीं पक्षियों को खाना खिलाना चाहिए। तो मैं इसमें क्या यूज़ करता हूँ सबसे ज़्यादा? बाजरा, टुकड़े में चावल, सतनाजा। कबूतर व पक्षी खाते हैं जो बुध और राहु के होते हैं, यानी कि बुध ग्रह और राहु ग्रह के पक्षी आकर ये दाना चुगते हैं, पानी पीते हैं, चले जाते हैं। इनको खाना देने से, सुबह दाना देने से, दाना मैंने आपको बता ही दिया, चावल, बाजरा, सतनाजा देने से ये ग्रह ठीक रहते हैं, आपको दुष्प्रभाव नहीं देते। और कहीं ना कहीं आप मदर नेचर के साथ जुड़कर अपना एक कर्तव्य भी निभाते हैं, सृष्टि की रक्षा के लिए, पक्षियों की रक्षा के लिए भी काम करते हैं।
जिससे आपके पुण्य कर्म भी अर्जित होते हैं, बढ़ते हैं। तो ये काम आप भी कर सकते हैं। तीन अनाज है इसमें। सतनाजे में तो देखिए काफ़ी कुछ आ जाता है, लेकिन मुख्यतः मैं इसको एक ही श्रेणी में गिन लेता हूँ। सतनाजा है, चाहे इसमें बाजरा है, काली उड़द की दाल है। सतनाजा कैसे बनाना है आप मेरे वीडियो में जाकर, प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। टुकड़े में चावल है, क्योंकि ज़्यादा गर्मी होती है तो बाजरा थोड़ा कम कर देता हूँ, या बाजरा थोड़ा सा साथ में मिलाकर ना चावल के वो खिला देता हूँ, क्योंकि गर्म होता है बाजरा बहुत, तो पक्षी कई बार उनके लिए नुकसानदायक ना हो। तो ऐसा छोटा सा प्रयास आप भी करें आपके बुध और राहु ग्रह को अच्छा करने के लिए। किसी पार्क में, किसी खुले मैदान में आप सुबह नहाने धोने के बाद जाएं और पक्षियों को ये अनाज खिलाएं निरंतर। आप देखेंगे आपके ये दोनों ग्रह बुध और राहु अच्छे होने लग पड़ेंगे। तो ऐसे ही अपनी दिनचर्या के कुछ एक उपाय मैं आपको कभी-कभी बताता रहूँगा, जिसे करने से आपके जीवन में बड़े सहज भाव से, बड़े आराम से खुशहाली आए और आप भी इन उपायों को अपनाकर अपना जीवन खुशमय बनाएं और खुशहाली से ज़िंदगी जीते हुए आनंद ले अपने जीवन का। तो इस वीडियो में दी गई जानकारी का इस्तेमाल आप भी कर सकते हैं। पक्षियों को दाना डालिए, चावल टुकड़े में बाजरा या सतनाजा, जिससे आपके बुध राहु ग्रह ठीक हो और अपने बच्चों को, अपने परिवार को भी ये आदत डालें। इस वीडियो में दी गई जानकारी का लाभ आपको माता रानी की कृपा से होगा। जय माता।